गाइज आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि हमें अपने WordPress website का backup कैसे लेना है। यानी गाइज हम अपने लोकल सिस्टम में यानी कंप्यूटर एंड लैपटॉप में गाइज हम डाउनलोड कर सकते हैं। एंड गाइज अगर हमें सर्वर को चेंज करना है या हम किसी और सर्वर में किसी और होस्टिंग में हमने अपनी website को WordPress को इंस्टॉल करना है तो गाइज हम वहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। हमारी website का गाइज कोई भी डेटा लॉस नहीं होगा। तो हमें क्या करना, हम एक plugin का यूज करेंगे, मैनुअली करेंगे। और गाइज अगर आपको ऑटोमेटिक backup लेना है तो उसके लिए गाइज हमें यहाँ पे डेली backup का सर्विस लेना होगा। यानी कि गाइज आपको होस्टिंगर से चौदह पंद्रह सौ के अंदर गाइज आपको मिल जाता है, उसमें गाइज आपको डेली backup मिलेगा। तो मैनुअली गाइज हम backup ले सकते हैं। आपको गाइज आप यहाँ पे मंथली ले सकते हैं, आप चाहे तो गाइज यहाँ पे पर डे भी ले सकते हैं। लेकिन गाइज पर डे में लेने में हमें काफी दिक्कतें आएगी, तो हम यहाँ पे गाइज वीकली या मंथली भी ले सकते हैं। हमें एक plugin को गाइज यहाँ पे इंस्टॉल करना होगा। तो सबसे पहले गाइज आपको अपने WordPress website को Login कर देना है, यानी कि गाइज आपको WordPress website के डैशबोर्ड में आना होगा। एंड गाइज डैशबोर्ड में आने के बाद गाइज यहाँ पे plugins है एंड आपको यहाँ पे ऐड न्यू plugin पे click करना है, क्योंकि plugin के help से हम यहाँ पे website का backup लेंगे। गाइज काफी सारे backup plugin है जिनसे हम WordPress website का backup ले सकते हैं और अपलोड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर गाइज आपको सर्च कर देना है WP migration. अब जैसे हम सर्च करेंगे तो सर्च करने के बाद guys all in one WP migration आपको दिखा दे रहा है, ये plugin है। इस plugin guys five plus million guys यहाँ पे एक्टिव इंस्टॉलेशन है। तो हमें यहाँ पे इंस्टॉल नाउ पे click कर देना है एंड जैसे इंस्टॉल हो जाएगा तो हम यहाँ पे गाइज plugin को एक्टिवेट कर लेंगे। और एक्टिवेट करने के बाद गाइज हम अपने website का जो डेटा है वो अपनी लोकल सिस्टम में गाइज डाउनलोड कर लेंगे। आपको एक्टिव पे click करना है और जैसे हम एक्टिव पे click करेंगे तो ये plugin guys activate हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, जैसे ही एक्टिवेट हो जाएगा और यहाँ पे गाइज आपको दिखा दे रहा है all in one WP migration, तो हमें क्या करना है, एक्सपोर्ट करना है। और अगर हमें एक नए WordPress install करना है और अपनी website को अपलोड करना है तो उसके लिए गाइज आपको इंपोर्ट पे click करना होगा। तो हमें यहाँ पे गाइज पहले करना है एक्सपोर्ट। हम यहाँ पे एक्सपोर्ट करेंगे यानी कि डाउनलोड करेंगे अपने लोकल सिस्टम में। तो आपको गाइज यहाँ पे एक्सपोर्ट पे click कर देना है और यहाँ पे एक्सपोर्ट टू पे आपको click करना है। उसके बाद गाइज यहाँ पे आता है फाइल आता है, FTP आता है, गूगल ड्राइव आता है, यानी कि गाइज आपको यहाँ पे फाइल पे click कर देना है। आप चाहे तो डायरेक्टली गाइज यहाँ पे गूगल ड्राइव में भी अपलोड कर सकते हैं, वहां से जब आपका इच्छा, जब आप चाहे तब डाउनलोड करके अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर गाइज हम फाइल पे click करेंगे और फाइल पे click करने के बाद गाइज यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। उसके बाद गाइज हमारा यहाँ पे डाउनलोडिंग कंप्लीट हो जाएगा। तब उसके बाद हमें यहाँ पे डाउनलोड पे click करना है। हमारी website में जितने भी plugins है, जो Files है, जो पोस्ट है, जो आर्टिकल है, जो डेटा है, वो गाइज यहाँ पे पहले कंप्लीट होगा, उसके बाद ही गाइज हमें यहाँ पे डाउनलोड करना है। अब जैसे गाइज आपको दिखा रहा है कि फाइल वगैरह plugin से कंप्लीट हो चुका है, अब यहाँ पे डाउनलोड के लिए आ गया। तो हमारी website का जो साइज है वो 240 फोर्टी है। तो हमें क्या करना गाइज़ यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। एंड जैसे डाउनलोड पे क्लिक किया तो गाइज़ आपको दिखा रहा है कि यहाँ पे डाउनलोड होने लग गया है। अभी जैसे कंप्लीट हो जाएगा तो गाइज़ हमारी जो वेबसाइट है वो लोकल सिस्टम में डाउनलोड हो जाएगा। और अगर आप सर्वर चेंज कर रहे हैं तो पहले गाइज़ आपको एक्सपोर्ट करना होगा, नया सर्वर में आपको वर्डप्रेस को इंस्टॉल करना होगा और उसके बाद गाइज़ आपको क्या करना है, ये प्लगइन आपको इंस्टॉल करना है all in one W P migration, और उसके बाद आपको इंपोर्ट पे क्लिक करना है। और इंपोर्ट पे क्लिक करने के बाद गाइज़ आपको अपने लोकल सिस्टम वहां से अपलोड कर देना है, ठीक है। अपलोड करने के बाद गाइज हमारी वर्डप्रेस वेबसाइट पुरानी जैसी वेबसाइट हो जाएगी। तो आपको गाइज यहाँ पे all in one W P migration इस प्लगइन का यूज करके गाइज अपनी वेबसाइट का बैकअप ले सकते हैं। ये मैनुअली है और अगर आपको ऑटोमेटिक चाहिए तो उसके लिए गाइज आपको यहाँ पे डेली बैकअप वाला सर्विस को बाय करना होगा एंड उसके बाद आप यहाँ पे डेली बैकअप ले सकते हैं। तो गाइज अगर आपका कोई भी डाउट है कमेंट कीजिएगा एंड इंस्टाग्राम पे जाके भी गाइज आप पूछ सकते हैं, वहाँ पे भी गाइज मैं आप लोगों की हेल्प करूंगा। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना है और चैनल भी गाइज आपको सब्सक्राइब कर देना है। एंड गाइज फिर मिलेंगे हम एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गाइज आपको अपना ध्यान रखना है। जय हिंद, वंदे मातरम।